तो दोस्तों इंडिया में बहुत ही जल्दी Samsung Galaxy F24 launch होने वाला है और यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन 695 का प्रोसेसर, एंड्रॉयड 13 और 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके डिज़ाइन के बारे में। तो यहाँ पे आपको ग्लास्टिक बैक के साथ मिलने वाला है जो कि ग्लॉसी फिनिशिंग के साथ आएगा। उसके साथ ही अगर बात करें इसके डिस्प्ले के बारे में तो यहाँ पे आपको 6.5 इंच का full HD plus super AMOLED display मिलेगा जो कि इन्फिनिटी ओ मतलब पंच होल डिस्प्ले के साथ आएगा और यहाँ पे आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिलने वाला है। और अगर बात करें इसकी प्रोसेसर के बारे में तो यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन 695 का प्रोसेसर मिलेगा जो कि 5G के साथ आता है। उसके साथ ही यहाँ पे आपको एंड्रॉयड 13 पे बेस्ड वन यूआई मिलने वाला है जो कि ब्लॉटवेयर फ्री और क्लीन यूआई के साथ आएगा। और अगर बात करें इसकी रैम वेरिएंट के बारे में तो यहाँ पे आपको दो रैम वेरिएंट सिक्स वन ट्वेंटी एट और eight one twenty eight G B internal storage के साथ मिलने वाला है। और अगर बात करें इसकी कैमरा के बारे में तो यहाँ पे आपको पीछे क्वाड कैमरा सेटअप मिलने वाला है जो कि 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ लेंस मिलने वाला है। और अगर बात करें इसकी सेल्फी कैमरा के बारे में तो यहाँ पे आपको 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा जो कि बहुत ही क्लीन और शार्प इमेज आपको लेके देगा। उसके साथ ही यहाँ पे आपको 5000 एम ए एच का बैटरी और 25 वाट का फास्ट चार्जिंग मिलने वाला है। और यहाँ पे आपको टाइप सी पोर्ट और 3.5 एम एम ऑडियो जैक भी मिलने वाला है। और लास्ट में अगर बात करें इसकी लॉन्च डेट और प्राइस के बारे में तो इसका जो दोस्तों प्राइस होने वाला है वो लगभग 16 से 18 हज़ार के बीच होगा और ये फ़ोन 2023 के स्टार्टिंग में ही लॉन्च होगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया। Thank you.